Welcome back to Loco Made Easy channel. Please share, subscribe and like this video. आज का जो वीडियो टॉपिक रहेगा वो THREE PHASE LOCO के अंदर ब्रेक पैनल्स जो F T I L versus Knorr के इंस्टॉल किए गए हैं उनके बारे में समझना। दो कंपनीज़ यहाँ पर PNEUMATIC PANELS को इंस्टॉल कर रही है। फर्स्ट है फिवले ट्रांसपोर्ट इंडिया लिमिटेड, जिसका PNEUMATIC PANEL को हम E70 braking system के नाम से भी जानते हैं, और सेकंड है Knorr Bremse India limited, जो C C B 2.0 system का PNEUMATIC PANEL install कर रही है। दोनों पैनल्स को हम अच्छी तरह से समझते हैं, बट वीडियो बनाने का पर्पस इन दोनों पैनल्स को कंपेयर करके जो कंफ्यूजन है उनको रिमूव करना। लाइन पर चार्ज लेते हम क्विक इंस्पेक्शन करते हैं पैनल की, बट एक्चुअल जो कंफ्यूजन्स क्रिएट तब होती हैं जब हम किसी डेड पावर को एनर्जाइज करना चाहते हैं या किसी एनर्जाइज्ड पावर को डेड बनाना चाहते हैं। उस केसेस के अंदर हमारी जो कॉक पोजीशंस हैं उनमें हमें कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है।
तो पैनल के टॉप के ऊपर हमें वीसीडी यूनिट इंस्टॉल्ड मिलेगी। लेफ़्ट साइड में एफटीआईएल की वीसीडी यूनिट इंस्टॉल्ड है एंड राइट साइड में नोर की वीसीडी यूनिट इंस्टॉल्ड है। नोर के केस में हम इसको इलेक्ट्रॉनिक विजिलेंस कंप्यूटर भी बोलते हैं। एफटीआईएल में वीसीडी यूनिट के बैक साइड में ब्रेक इलेक्ट्रॉनिक्स एनक्लोजर है, उसके अंदर ब्रेक इलेक्ट्रॉनिक्स के कंपोनेंट इंस्टॉल्ड रहते हैं। नेक्स्ट एफटीआईएल पैनल के अंदर लेफ़्ट साइड में पेंटो सेलेक्टर स्विच 85 डिस्प्ले हो रहा है। देन उसके नीचे प्रेशर स्विचेस, फर्स्ट है R G A F and then V C D, then F P, then P B. P B के नीचे डायरेक्ट ब्रेक का प्रेशर स्विच रहेगा, then M C P A auxiliary compressor के लिए, then R G E B and then pento two और पेंटो वन के लिए सभी pressure switches F T I L panel में एक साथ हमें डिस्प्ले हो रहे हैं। नेक्स्ट नोर पैनल सी सी बी 2.0 के अंदर प्रेशर स्विचेस डिस्प्ले हो रहे हैं। फर्स्ट है एफ पी के लिए F P P S, then I B S independent braking system के लिए, then pan S P S, then pento one P S और पेंटो टू पी एस। तो यहाँ पे सभी प्रेशर स्विचेस सेंटर में डिस्प्ले हो जाते हैं नोर सी सी बी 2.0 पैनल के अंदर। नेक्स्ट अब कोक पोजीशन देख लेते हैं। 70, 74, 136। 70 हम बीपी के लिए यूज़ कर रहे हैं, 74 इमरजेंसी के लिए, सीफा भी बोलते हैं इसको, सीफा 74 एंड 136 एफपी के लिए यूज़ करते हैं। तो एफटीआईएल पैनल के अंदर हमें पैनल के राइट साइड में दिखेगा। सत्तर चौहत्तर जब हॉरिजॉन्टल कंडीशन में है तो उनकी ओपन पोजीशन है और 136 जो कोक है वो डाउन साइड में राइट साइड में पड़ेगा। 136 की जो पोजीशन है वो टॉप से देखेंगे तो वर्टिकली हमें दिखेगा। तो ये तीनों कोक जब लोको एनर्जाइज कंडीशन में है, ओपन कंडीशन में होने चाहिए। तो मेरा ट्रिक इन तीनों कोक को समझने का ये है कि सत्तर चौहत्तर दो कोक एक तीर की तरह उड़ते हुए जा रहे हैं तो वो ऐसे लग रहा है कि एक तीर उड़ रहा है, तो उससे मुझे एक आइडिया लग जाता है कि ये ओपन है। 136 कोक को भी अगर एक तीर की तरह समझते हैं तो वो मेरी तरफ आ रहा है। जब वो ओपन कंडीशन में है उसको इस ट्रिक से समझ सकते हैं कि वो मेरी तरफ आएगा। तो एक ट्रिक बनाई हुई है कि एक तीर सत्तर चौहत्तर के केस में उड़ रहा है और 136 के केस में वो मेरी तरफ आ रहा है। सत्तर चौहत्तर को जब हम हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल कंडीशन में कर देंगे तो वो क्लोज कंडीशन में हो जाएगा और 136 जो टॉप से हमें वर्टिकली दिखाई दे रहा है जब हम उसको हॉरिजॉन्टल कर देंगे वो भी क्लोज हो जाएगा।
कोक 136 फीड वाल्व के ऊपर लगा हुआ है, उसके साथ सीपीए का ड्रेन कॉक लगा हुआ है।
नेक्स्ट CCB 2.0 के अंदर हम सत्तर चौहत्तर एक सौ छत्तीस की पोजीशन को देखते हैं। सत्तर नंबर कोक हमें कैब के अंदर मिलेगा A nine and S A nine handle के बीच में, जिसे हम एल एन टी स्विच या टेस्ट स्विच भी बोलते हैं। इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक वाल्व के ऊपर ये लगा हुआ है। एंड चौहत्तर और 136 हमें ब्रेक पैनल के ऊपर मिलेगा। अब यहाँ पर जो चौहत्तर नंबर कोक है वो वर्टिकल कंडीशन में ओपन है एंड 136 नंबर कोक हॉरिजॉन्टल कंडीशन में ओपन है। तो चार्ज लेते हुए जो हमारी ट्रिक यहाँ पे यूज़ होगी वो हमें उल्टा टी, जब टी को हम उल्टा कर देंगे तो वो शेप हमें यहाँ पे चौहत्तर और 136 की दिखाई दे रही है। तो क्विकली जब हम चार्ज लेंगे तो उल्टा टी शेप जो है हमें देखनी है कि बनी हुई है या नहीं है। एंड डेड करते हुए हम कॉक की पोजीशन को, जो हमारा चौहत्तर नंबर कोक है उसको जब हम हॉरिजॉन्टल कर देंगे तो वो क्लोज़ हो जाएगा और 136 को जब हम वर्टिकल करेंगे तो वो हमारा क्लोज़ हो जाएगा। नेक्स्ट है 47 कोक, डेड इंजन कोक भी बोलते हैं इसको। E सेवेंटी ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर ये लेफ़्ट साइड में डाउन साइड में रहेगा। ई सेवेंटी में 47 जो हॉरिजॉन्टल कंडीशन में होगा तो क्लोज्ड कंडीशन है एंड ओपन कंडीशन इसकी वर्टिकल पोजीशन में होगी। तो ई सेवेंटी के अंदर जब हमें डेड करना है तभी इस कॉक को हमने वर्टिकल पोजीशन में करना है।
एंड राइट साइड में C C B two point zero का डेड इंजन कोक जो है हमें डिस्प्ले हो रहा है। इसके अंदर जो हमारी क्लोज कंडीशन है वो एक बजे की पोजीशन है एंड ओपन जो पोजीशन है वो ग्यारह बजे की पोजीशन है। नॉर पैनल के अंदर हमें ट्रिक की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इसकी पोजीशन जो अगर ओपन और क्लोज मार्किंग ना हो तब हमें कंफ्यूजन क्रिएट होती है। तो जब हमारा 47 एक बजे की पोजीशन में है तब तो हमें क्लोज कंडीशन में मिलेगा कोक, बट जब 11 बजे की पोजीशन में है तब हमारा कोक ओपन कंडीशन में रहेगा। तो जब हमने डेड करना है तब हमने इसको 11 बजे की पोजीशन में करना है। और इसके लिए जो हमारी ट्रिक रहेगी, 11 बजे मीन्स अगर हम समझे कि अगर एक डेड बॉडी है उसके अंदर दो लेग्स हैं तो वो लेग्स हमें दो एक की तरह दिखाई दे रही हैं, मीन्स 11 बजे और दो लेग्स दोनों एक जैसी दिखाई देती हैं। तो जब हमने डेड करना है तो हम 11 बजे मीन्स डेड मुर्दे की जो दो टांगे हैं उसको ध्यान में रखते हुए इसको 11 बजे की पोजीशन में कर देंगे। नेक्स्ट जो है कुछ अदर कोक्स हैं हमारे ई सेवेंटी ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर। तो यहाँ पे पेंटो मैनीफोल्ड के अंदर pan one, pan two coke and V C B coke हमें मिलेगा आई जी थर्टी एट की और पेंटो रिजर्वायर गेज दिखाई देगी। लेफ़्ट साइड में डाउन साइड में हमें सेंडर कोक दिखाई देंगे ई सेवेंटी ब्रेकिंग सिस्टम में। नोर पैनल के अंदर सभी कोक एक साथ लगे हुए हैं। फर्स्ट जो दो कोक हैं वो sand one and sand two coke हैं जो हमारे वर्टिकल कंडीशन में ओपन रहेंगे, और जो रिमेनिंग चार कोक हैं उसमें से फर्स्ट कोक है अनलोडर कोक, सेकंड वीसीबी का कोक और जो थर्ड एंड फोर्थ हैं वो pan one and pan two के कोक रहेंगे। और ये सभी जो हैं हॉरिजॉन्टल कंडीशन में ओपन रहेंगे।
पहले दो को छोड़कर।
पैनल की जो एक्स्ट्रा क्वालिटी है पीटीडीसी फीचर, तो उसके लिए हमें एक एक्स्ट्रा कोक नॉर पैनल के अंदर दिया गया है जिसको हम पर कोक भी बोलते हैं। और जब पीटीडीसी ऑपरेशन करना है तो उस केस में हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। इसकी पोजीशन हॉरिजॉन्टल कंडीशन में ये डीएक्टिव है एंड वर्टिकल पोजीशन में ये एक्टिव है। तो जब हमें पीटीडीसी ऑपरेशन करना पड़ेगा तो हम इसको वर्टिकल कर देंगे, तो उस केस में ये कॉक हमारा एक्टिव हो जाएगा। नेक्स्ट नोर पैनल के अंदर हमें कंट्रोल पोर्शंस दिए गए हैं 16 C P, twenty C P, E R C P. इन सभी के अंदर माइक्रो प्रोसेसर कार्ड लगे हुए हैं एंड इन सब के ऊपर एक ग्रीन लाइट ब्लिंक करेगी जो हमें बताएगी कि ये हेल्दी कंडीशन में है।
तीन टेस्ट पॉइंट 16 सीपी और 20 सीपी के बीच में लगे हुए हैं ब्रेक सिलेंडर प्रेशर को रिमूव करने के लिए। नॉर में हम डीवी देख लेते हैं। इसके अंदर पी एंड जी हैंडल जो है आउटसाइड में हमें दिखाई देगा और एक पी एंड जी स्विच भी हमें दिखाई देगा। तो जिस टाइप की वर्किंग है गुड्स पैसेंजर, उसके अकॉर्डिंग हम इसकी पोजीशन चेंज करेंगे। और इसका डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का जो आइसोलेटिंग हैंडल है वो बैक साइड में दिखाई दे रहा है। डीवी हैंडल जब वर्टिकल पोजीशन में है तो उसकी नॉर्मल पोजीशन है एंड जब डीवी हैंडल हम हॉरिजॉन्टल कंडीशन में कर देंगे तब वह आइसोलेटेड पोजीशन में हो जाएगा। नेक्स्ट नॉर पैनल के अंदर हम एस आर वन टू और हार्मोनिक फ़िल्टर के कॉक की पोजीशन देख लेते हैं। जब हमारा I G B T based loco रहेगा उस केस के अंदर जो हमारे S R one and two के कोक हैं वो क्लोज कंडीशन में रहेंगे क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉन्टैक्टर यूज़ किए गए हैं एंड हार्मोनिक फ़िल्टर जो है वो दोनों केसेस में ओपन रहेगा क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रो न्यूमेटिक कॉन्टैक्टर यूज़ किया गया है। तो डिस्प्ले के अंदर हमें जीटीओ और आईजीबीटी के अंदर जो कोक पोजीशन है वो शो हो रही है। तो आईजीबीटी के अंदर ही S R one two cock हमारे क्लोज रहेंगे, जीटीओ में तीनों कॉक हमारे ओपन कंडीशन में रहेंगे। डिस्प्ले में हमें नोर पैनल के अंदर जो ऑक्सिलरी कंप्रेसर का जो ड्रेन कॉक है वो शो हो रहा है, तो उससे हम मॉइस्चर ड्रेन करने के लिए यूज़ करेंगे। नेक्स्ट E70 के अंदर जो हमारे S R one two and F B के कोक हैं वो पैनल के बैक साइड में रहेंगे। तो अकॉर्डिंग टू IGBT या GTO based लोको है, इनकी पोजीशन हम उसके अकॉर्डिंग चेक कर लेंगे। IGBT के अंदर S R one and two cock हमारे क्लोज कंडीशन में रहेंगे एंड GTO में तीनों को कोक हमारे ओपन कंडीशन में रहेंगे। एंड लास्ट एक यहाँ पे पॉइंट बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर सभी videos only ALP point of view से बनाई जाती हैं। आप इनको CLI level से या किसी और लेवल से कंपेयर ना करें। इसमें सिर्फ बेसिक कंसेप्ट जो कंफ्यूजन क्रिएट करता है उसको क्लियर करने की कोशिश की जाती है कि जो हमारा रेगुलर बेसिक कंसेप्ट है उसमें हम कंफ्यूज ना हों और जो हमारा वर्किंग है वो सेफ वर्किंग रहे। यहाँ पे एक पॉइंट और मेंशन करूँगा कि अगर मुझे पाँच साल हो चुके हैं वर्किंग करते हुए और कोई कॉन्सेप्ट मुझे पाँच साल बाद मालूम हुआ अगर किसी ट्रबल या फॉल्ट आने की वजह से, जो कि मुझे बहुत पहले मालूम हो जाना चाहिए था उस कंसेप्ट को पढ़कर या रिवाइज़ करके, तो उस टॉपिक के ऊपर हम वीडियो बनाना स्टार्ट करेंगे। आप उस टॉपिक को कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन करें, क्योंकि अगर एक आदमी की गलती से हम रिमेनिंग स्टाफ सीख सकते हैं तो इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता। इस चैनल पर हम जो है नॉलेज को बिल्डअप करना चाहते हैं और गलतियों को सुधारना चाहते हैं जिससे सेफली हम वर्क कर सकें, सभी को सब पॉइंट्स की नॉलेज हो।